आलिया भट और रन्बीर कपूर अभी बॉलिवुड के हॉटस कपल्स में से एक हैं और ये दोनों एक दूसरे के साथ इन दिनों जादा से जादा वक्त बिता रहे हैं फिल्म ब्रम मास्ट की शूटिंग के दौरान रन्बीर और आलिया एक दूसरे के काफी करीब आ गए हैं और अब ये दोनों एक साथ किसी प्रॉपेट्री में इन्वेस्ट करना चाते हैं आपको बता दे रन्बीर और आलिया पिछले दिनों नियॉयोर्क में मिनी वेकेशन मना रहे थें वही कपूर फैमली के साथ आलिया ने नीटू कपूर का जन्दिन भी मनाया वही राजी एक्ट्रिस ने एक खोपसूर सी तस्वीर शेयर भी की थी जहां नीटू कपूर के लिए आलिया ने लिखा था सबसे सुन्दर आत्मा को हैपी हैपी बोदे यह दिन आपके बेस्ट दिनों में से एक हो जिसमें प्यार हसी और केक हो आपको सबसे बड़ा और सबसे जोर से गले लगाना भेज रही हूँ और अब रनबीर कपूर और आलिया भट वापस मुंबई आ गए हैं और आते ही इन दोनों ने प्रॉपर्टी देखना शुरू कर दिया है सूत्रों की माने तो ये लवबर्ट्स एक साथ अलग घर लेना चाते हैं और साथ ही एक बड़ी सी ओफिस भी खरीदना चाते हैं ताकि वो फ्यूचर प्लानिंग कर सके इसके अलावा आलिया और रनवीर अभी आयान मुखर जी की फिल्म ब्रम मास के शूटिंग के लास के डूल को पूरा कर रहे हैं